हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे LSW और उससे related book list. Book list आपको इसके लास्ट में इमेज फॉर्म में मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। LSW आसान syllabus है, फैक्चुअल है, बट शिकायत है कि रिजल्ट नहीं आती है। तो इसको एकदम से इजी मान लेना ही सबसे बड़ी गलती है। इतना आसान भी नहीं है, आसान है इसका मतलब ये नहीं कि सब कुछ रट के लिख दोगे और नंबर मिल जाएगा आपको। तो ये गलतफहमी को सिर्फ दूर कीजिए। चलिए syllabus को पहले देखते हैं। <coughs> पहला, श्रम विधान के सिद्धांत, यानी जो लेबर लॉ है वो कितने टाइप का है, उसका प्रिंसिपल क्या है, लेबर लॉ से रिलेटेड इतिहास क्या है, पहले किस तरह का लेबर लॉ था, अभी किस तरह का है, कैसे चेंजेस आया और इसको कनेक्ट कैसे करेंगे, <clears throat> हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किस प्रकार किस प्रकार से इसके बारे में प्रोविज़न किया गया है। तो ये सारा यहाँ पे लेबर लॉ से रिलेटेड है। इसके बाद जो पहला सेक्शन है उसमें आपको अलग अलग अधिनियम आ जाएंगे, <clears throat> जैसे कारखाना एक्ट। अब कारखाना एक्ट अपने आप में एक बड़ा है सवाल, इसके कुछ से, सेक्शन से पूछा जाता है, जैसे महिलाओं से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड प्रोविज़न क्या है, तो यानी सैनिटेशन के लिए क्या प्रॉब्लम है, क्या ये वहाँ पे प्रोविज़न है, सुरक्षा के लिए क्या है। तो इस तरह से अलग अलग सेक्शन से यहाँ पे सवाल किया जाता है क्योंकि ये बहुत बड़ा है। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, मजदूरी भुगतान अधिनियम, सामाजिक पारिश्रमिक अधिनियम, कर्मकार क्षतिपूर्ति अधिनियम, प्रसूति हितलाभ अधिनियम, अभी अमेंडमेंट भी हो गया, छब्बीस सप्ताह हो गया अब। उसके बाद कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम, उपादान संदाय अधिनियम, बाल श्रम प्रतिषेध एवं विनियमन अधिनियम, बीड़ी सिगार, बिहार दुकान और प्रतिष्ठान, साथ में झारखंड को भी, बिहार का श्रम प्रशासन, साथ में झारखंड का भी श्रम प्रशासन। उसके बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसका फॉर्म फॉर्मेशन कैसे हुआ, उसकी क्रियाकलाप क्या है, उसका जो भी स्टैंडर्ड है लेबर को लेकर वो क्या है, और इंडियन लेबर ऑर्गेनाइजेशन का भारत के लेबर लॉ पर क्या प्रभाव पड़ा, कैसे प्रभाव पड़ा। तो इस तरह की सारी चीज़ें यहाँ पे है। तो ये सेक्शन में तो चलो लगता है कि याद कर लेंगे, लिख लेंगे, लेकिन इसको भी याद करके करंट से कनेक्ट करके और अलग-अलग आर्टिकल के साथ इंटरलिंक करके जब हम लिखते हैं तब हमें स्कोर आता है। साथ में इसके जो भी धाराएं हैं, सेक्शन है, उसको भी याद करना होता है। और ये सेक्शन तो जो बस ठीक है, आप पढ़ लोगे समझ में आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे भी आपको इंटरलिंक करना सीखना होगा। आईएलओ या Indian labour law, Bihar labour administration, इसको भी देखना होगा। सेकेंड थोड़ा ज़्यादा अप्लाइड है, सेकेंड एकदम से आसान नहीं है, अप्लाइड ज़्यादा है। यहाँ पे क्या पूछा गया है, यहाँ पे सेकेंड सेक्शन में क्या है ना कि लेबर यूनियन की बात की गई है, श्रम संघ की बात की गई है, औद्योगिक संबंध की बात की गई है, उनके बीच में रिलेशन क्या है, ये सब पूछा गया है। जैसे औद्योगिक संबंध, अवधारणा, विस्तार क्षेत्र मुख्य पहलू। अब यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी है और फैक्ट भी है। औद्योगिक विवाद एवं हड़ताल, यानी जो भी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट होता है, स्ट्राइक होता है, उसको राइट है कि नहीं, उसको सुलझाने का तरीका क्या क्या है, क्यों होता है, कैसे रोका जा सकता है, इसमें सामूहिक सौदेबाजी एक अलग टॉपिक ही हो गया आपका। औद्योगिक विवाद अधिनियम के अंतर्गत क्या क्या प्रोविजन किया गया है, ये सारा यहाँ पे आता है। प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी डीपीएसपी के अंदर भी हमारा है, हमारे संविधान के अंदर है। अब प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी क्यों दी गई, किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन उसके लिए, क्यों यहाँ पे पूरी तरह से सक्सेस नहीं है, फॉरेन में है, यहाँ नहीं है, ऐसा क्यों है? भारत में जो लेबर यूनियन है उसका इतिहास क्या है, उसका डेवलपमेंट कैसे हुआ, क्यों उसको बनाया जाता है, उसका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर कैसा है, पॉलिटिकल पार्टी से जो ये जुड़े हैं तो उसका फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, अलग अलग श्रम संघ के बीच में जो कंपटीशन है वो क्या है, और श्रम संघ अधिनियम 1926 ये एक अलग ही है, तो ये सारा यहाँ पे है। उसके बाद code of conduct, code of ethics, ये सारी चीज़ें यहाँ पे है। कोड ऑफ डिसिप्लिन, जो अनुशासन संहिता, आचार संहिता, अंतर क्या है दोनों के बीच में। समाज कल, अब ये सेक्शन जैसे ही समाप्त होता है हमारा ये वाला, अब यहाँ पे सोशल इशू आ जाता है, क्योंकि लिखा है ना L S W, labour welfare and social issue. तो यहाँ पे अब क्या हो रहा है, अब सोशल इशू से रिलेटेड चीज़ें आएंगी, मतलब सामाजिक सुरक्षा किस तरह का होता है, क्या उसका मतलब होता है, नेचर क्या होता है। अब उसके अंदर अलग अलग टॉपिक है, बेरोजगारी, निर्धनता, बाल कल्याण, महिला कल्याण, अनुसूचित एस सी एस टी के लिए मद्यपान, वेश्यावृत्ति, भिक्षावृत्ति, इस तरह की चीज़ें हैं। मतलब कहने का है कि इस तरह की चीज़ें आपको लिखनी तो है, लेकिन यहाँ पे ही नंबर कम हो जाता है। यहाँ पे जिन लोगों ने नंबर उठा लिया एल एस डब्ल्यू उनका अच्छा हो जाता है, और नंबर नहीं उठाने का कारण है आंसर राइटिंग में दिक्कत है, रिलेट नहीं कर पाते हैं, करंट कॉन्टेक्स्ट के साथ उसको प्रूफ नहीं कर पाते हैं, और बहुत ईजिली पॉइंट्स वॉइंट्स लिखा और निकल गए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। और ऊपर में जो ये टॉपिक भी है, ये भी सेकेंड सेक्शन आसान नहीं है, यहाँ पर भी आपको कई सारे करंट कंटेंट के साथ चीज़ों को प्रूफ करना होगा। तो कुल मिला के यही आपका एल एस डब्ल्यू का syllabus है। अब रहा सवाल बुक लिस्ट का, तो ये चूँकि इसमें बहुत सारी किताबें नहीं हैं, आप कम किताब पढ़ के भी काम कर सकते हो। जैसे पंकज तिवारी की दो किताब आती है अलग अलग वॉल्यूम में, वो आप ले लीजिए। इंदु बाला की किताब भी ले लीजिए, एक ही किताब है, इसके अंदर दोनों सेक्शन है, तो इंदु बाला की किताब जरूर लीजिए। अभी बदलते पैटर्न में आपको इस किताब को follow करना चाहिए। तीसरा, हमारा नोट्स आप ले लीजिए। तो ये तीनों को मिला के कर लोगे तो आपकी आपकी तैयारी एक हद तक पूरी हो जाएगी। यानी पंकज तिवारी को आप follow कीजिए, इंदु बाला को एकदम ही नहीं छोड़ना है। उसके बाद आप हमारा नोट्स भी ले सकते हैं या जिसका भी आप लेना चाहें। तो इस तरह से आप एल एस डब्ल्यू की एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इंदु बाला की किताब आपको लेनी है, ये ध्यान रखना। चलिए आगे भी कुछ और सब्जेक्ट बचे हैं, उससे भी रिलेटेड वीडियोस अपलोड कर दिया जाएगा।